सरकट गए धर लड़ते रहे इस धरा की आन बचाई थी भारत माता के खातर राजपूतों ने जम कर लड़ी लड़ाई थी नमस्कार मैं हूँ आचल सिंग और आप देख रहे हैं दभारशो इस वक्त सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड चल रहा है ट्रेंड है भाजपा हटाओ राजपूत बचाओ दरसल राजपूतों को लेकर बीजेपी के एक उम्मीदवार ने अनरगल बाते की जिसके बास सही राज राजपूतों के तरफ से कही गई तो बीजेपी ने इस पर पूरी तरीके से मौन धारण कर लिया बीजेपी ने इन बातों को अंसुना कर दिया क्योंकि उमीदवार जो है वह राजकोट के हैं गुजरात के राजकोट के उमीदवार पुर्शोतम रुपाला है उन्हें नह पर राजपूतों ने अब ये प्रण लिया है कि जब तक अपमान करने वाले लोगों को सज़ा नहीं मिल जाती तब तक हम बीजेपी को वोट नहीं करेंगे क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले कुलेकर शत्रियों का चलिया आपको सुनाते हैं कि अपरे मापुर्तों का समान वापिस नहीं होगा जिन लोगों अपमान करा उन्हें सजा नहीं मिलेगी जब तक भारते जंता पार्टी को एक वेटी वोट नहीं तो कि अपरे से पहले आप लोगों ने पंचयात बुला दिये चुनाम होने वालत पैसे में चलक से क्यों हो जनता के साथ किसको पहेंगे आप किसको और देना चाहिए थे डर्ति जनता पार्टी जो भी चुना हें चुना वरा वेगा उससे समर्षान कर अगा से समाज है समाज का हम भारत जनता पार्टी को लेक आए थे लेकिन भारत जनता-पार्टी बेजिने का काम भी अमलोग कर वह स्वार्वार्ण हें आ पैस siitäatoreसे अर्यजियान लेकिन मुख्यमंत्री ने आपके हमाज से हैं रक्षा मंत्री गायना सिंग है वह भी आपके हमाज से हैं तो क्या लगता है कि अभी भी कुछ इस्तेदारी बचलिए आप लोगों के लिए आप एक बाब बताओ जब हमने रियासते इस देश को दी तो हमने संसत मांगे थे पर अंदोलन नहीं करा हमने अंदोलन तब करा तब हमारे महापुर्थों का अफमान हुआ और अफमान राजपूत से नहीं कर सकता और यह स्वाबिवान की लड़ाई है मैं तो पहले भी कहा एक बार जो समाज के लोग गल्ती कर गे बाज़ते जंतापार्टी कानून बणा लेकिन सोशल मीडिया पर जो लखातार ट्रेंट चल रहे हैं जो राजपूत विरोध कर रहे हैं क्या वो लोग सभा चुनाव में बीजेपी के लिए भारी पढ़ने वाला है आप क्या सोचते हैं या फिर यह चार दिन में पूरा मामला शांत हो जाएगा अपनी राए कमें करके जरूर दीचे का धन्यवाद